हेलो फ्रेंड्स, मैं हृदयानंद भारद्वाज अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज दोस्तों हम इलेक्ट्रिकल इंटरव्यू में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले प्रश्न के बारे में जानेंगे। जैसा कि आप थंबनेल देख करके जान गए होंगे कि इस वीडियो में हम MCB और MCCB में क्या अंतर होती है इसके बारे में जानेंगे। तो आइए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर आईटीआई से संबंधित अपडेट दी जाती है। इसमें अंतर जाने से पहले इसकी दोनों को हम फुल फॉर्म जान लेते हैं। MCB और MCCB का फुल फॉर्म क्या होती है। MCB का फुल फॉर्म जो होती है मिनिएचर circuit breaker होती है। इसको आप ध्यान में रखिएगा, कहीं-कहीं एग्जाम में इससे संबंधित फुल फॉर्म पूछ दिए जाते हैं। और MCCB का फुल फॉर्म जो होती है वो मॉडुलेट के circuit breaker होती है। अब आइए इसके फुल फॉर्म जानने के बाद MCB और MCCB में क्या समानता होती है इसके बारे में जान लेते हैं। MCB और MCCB जो होती है यह दोनों जो होती है इलेक्ट्रिकल circuit breaker होती है। यह दोनों का जो काम होती है इलेक्ट्रिकल फॉल्ट के समय ऑटोमेटिक बंद होकर के उपकरण को सुरक्षा प्रदान करना। इसके अलावा इसमें और समानता होती है, MCB और MCCB जो होती है वो दोनों लो वोल्टेज circuit breaker होती है। कहने का मतलब है लो वोल्टेज circuit breaker का मतलब है कि यह जो होती है दोनों 1000 वोल्ट से नीचे उपयोग में लाए जाते हैं। इसके अलावा और समानता इसमें होती है, MCB और MCCB दोनों ही शॉर्ट सर्किट और ओवरलोड अवस्था में फॉल्ट होने पर उपकरण को सुरक्षा प्रदान करती है। तो ये इसकी समानता हो गई। अब आइए इसके तीन चार मुख्य अंतर के बारे में जान लेते हैं। फर्स्ट जो इसमें अंतर होती है MCB और MCCB में, MCB जो होती है एक एम्पियर से तिरसठ एम्पियर तक मार्केट में अवेलेबल होती है, मिल जाती है, ठीक है। जबकि MCCB का जो रेटिंग होती है तिरसठ एम्पियर से शुरू होकर के एक हज़ार एम्पियर तक आती है। तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। इसका मोस्ट जो इम्पोर्टेंट फर्स्ट जो अंतर आती है इसके रेटिंग के आधार पर अलग-अलग होती है। सेकेंड इसका जो अंतर है, MCB जो होती है रिमोट कंट्रोल नहीं होती है, जबकि MCCB जो होती है रिमोट कंट्रोल होती है। रिमोट कंट्रोल होने के वजह से MCCB को हम दूर से भी इसे बंद कर सकते हैं। तो ये दूसरा इसकी बड़ी अंतर हो गई। तीसरा अंतर हम आइए जानते हैं, MCB के अंदर ट्रिपिंग करंट लेवल फिक्स होती है, जबकि MCCB के अंदर जो ट्रिपिंग करंट को हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। चौथा अंतर इसका जो मुख्य है, आइए जानते हैं। MCB का उपयोग हम घरों में लाइटिंग सर्किट और कम लोड पर चलने वाले उपकरणों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए उपयोग करते हैं, जबकि MCCB जो होती है इसका उपयोग कंपनी तथा बड़े उपकरण के लिए किया जाता है। तो इसके बारे में अंतर थी दोस्तों। अगर वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसी तरह का अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.